आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अपने फ़ोन में इंस्टॉलेड ऐप्स को whatsapp पर हम कैसे शेयर कर सकते हैं। जैसे मेरे दोस्त के फ़ोन में एक ऐप है जो डाउनलोड नहीं हो रहा है, ना क्रोम से डाउनलोड हो रहा है, ना प्ले स्टोर से डाउनलोड हो रहा है और उनको वो ऐप ज़रूरी है, तो उसको हम whatsapp पर कैसे शेयर कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम अगर whatsapp को ओपन करते हैं तो whatsapp पर मेरा फ्रेंड का नंबर अगर ओपन करते हैं, उसके बाद शेयर वाला बटन पे हम दबाते हैं तो यहाँ पे देखिएगा तो आपको ऐप्स सेंड करने की कोई ऑप्शन ही नहीं मिल रहा है। ऊपर में देखिएगा डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है, कैमरा है, गैलरी है, ऑडियो है, लोकेशन है, पेमेंट है, कंटेक्ट है और पोल है, लेकिन ऐप्स शेयर करने की यहाँ पे कोई ऑप्शन ही नहीं मिल रहा है। तो ऐप्स कैसे शेयर करेंगे ये सब कुछ इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। आप बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। तो चलिए, अगर किसी भी ऐप को शेयर करना हो तो उस ऐप को कैसे शेयर करेंगे, तो जैसे यहाँ पे देखिएगा ये वी एन ऐप है जो वीडियो एडिटिंग हम लोग करते हैं, तो वी एन ऐप पे हम दो सेकेंड के लिए क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा तो सबसे ऊपर ऐप इंफॉर्मेशन है, दूसरा पर अनइंस्टॉल है और तीसरे नंबर पर शेयर का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो शेयर पे जैसे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल कर आएगा। तो यहाँ पे देखिएगा whatsapp का ऑप्शन आ गया, तो whatsapp पर क्लिक कर दीजिएगा। whatsapp पर जैसे क्लिक कर दीजिएगा उसके बाद आपको जिस फ्रेंड पर सेंड करना हो उस फ्रेंड का नंबर पे यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ आपको सेंड का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सेंड पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। चलिए यहाँ पे हम हाई लिख देते हैं, हाई लिख दिए। उसके बाद यहाँ से हम सेंड कर देंगे। जैसे सेंड कर देंगे यहाँ पे देख सकते हैं ये सेंड होने लगा, ये उसके पास जाने लगा। नेटवर्क स्पीड स्लो है इसलिए थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन ये सौ परसेंट चला जाएगा। तो इस तरह अपने फोन की किसी भी ऐप को बहुत आसानी से सेंड कर सकते हैं। अगर कोई सिस्टम का ऐप सेंड करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए कि चलिए दोस्तों हम आपको सेंड करने का, जैसे कैमरा फोन में नहीं है, डिलीट हो गया है, तो कैमरा हम किसी के पास कैसे सेंड करेंगे। तो यहाँ पे देखिएगा जब दो सेकंड के लिए दबा रहे हैं तो यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ कोई भी ऑप्शन ही नहीं मिल रहा है शेयर करने का। उसी तरह हम यहाँ जीमेल को भी सेंड करना चाहते हैं तो यहाँ भी कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा है। यानी जो मोबाइल में सिस्टम ऐप्स दिया हुआ है उसको सेंड करने का हमको कोई ऑप्शन ही नहीं मिल रहा है। तो उसको कैसे सेंड करेंगे ये भी हम आपको बताने वाले हैं। तो इस मोबाइल में सिस्टम ऐप सेंड करने की ऑप्शन नहीं मिल रहा है। जैसे आपके फ़ोन में फाइल्स ऐप्स जरूर दिया होगा, यहाँ पे देखिएगा जब फाइल्स ऐप्स हम यहाँ पे खोल रहे हैं फ़ाइल ऐप्स खोलने के बाद जब हम ऐप्स को खोलते हैं, ऐप्स खोलते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, ध्यान से देखिएगा, ये कुछ देर लोडिंग ले रहा है। तो जितना इंस्टॉलेड ऐप्स है सब यहाँ पे आपको शो कर देगा, आपके फ़ोन में जितना इंस्टॉलेड ऐप्स है। लेकिन कोई सिस्टम ऐप्स हम सेंड करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिएगा आपको इंस्टॉलेड ऐप्स में सेलेक्ट है पहले से, उसके बाद सिस्टम ऐप्स में आपको सेलेक्ट करना है, तो सिस्टम ऐप्स पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद चलिए यहाँ पे देखिएगा कि फ़ोन डायल अगर गलती से फ़ोन डायलर अगर डिलीट हो गया है तो उसको कैसे हम whatsapp पर सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ देखिएगा फ़ोन डायलर पर के सामने यहाँ पे थ्री डॉट का आपको निशान मिलेगा, तो थ्री डॉट पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा तो शेयर का आपको ऑप्शन मिलेगा, तो शेयर पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो देख सकते हैं यहाँ फिर उसी तरह ऑप्शन आ गया। सिंपल उस तरह whatsapp पे दबाइएगा, उसके बाद सेलेक्ट कीजिएगा और सेंड कर दीजिएगा, बहुत आसानी से ये भी सेंड हो जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं फोन लिखा हुआ आ गया। इस तरह बहुत आसानी से आप सिस्टम ऐप्स को भी शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।